Hello friends, welcome to the Academylance. मैं हूं जानवी वर्मा और मैं बच्चों आपको बेसिकली पढ़ा रही थी कैबिनेट की पावर एंड फंक्शंस। तो कई सारे हमने पॉइंट्स को कवर किया था हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में। अगर जिन्होंने नहीं देखा है तो वो प्लीज़ जाकर देख लें और फिर इस लेक्चर को भी देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आज उन्हीं की कुछ पावर्स एंड फंक्शंस के कुछ पॉइंट्स हमारे लेफ्ट रह गए थे, तो क्या करेंगे आज हम उन्हीं पॉइंट्स को कवर करेंगे वन बाय वन करके। ठीक है, चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला हमारा पॉइंट बच्चों, जैसे कि तुम लोग देख रहे हो यहाँ पे फाइनेंशियल पावर है। कौन सी है? फाइनेंशियल पावर, यानी कि फाइनेंस के रिगार्डिंग क्या क्या पावर्स होती हैं हमारी, ये सारी चीज़ों पे बात हम करेंगे कि कैबिनेट क्या डिसीजंस लेती है कंट्री के फाइनेंस से रिलेटेड, यानी पैसे से, यानी मनी से रिलेटेड। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम लोग देखते हैं। पहला पॉइंट हमारा क्या है बच्चों, यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग बजट, यानी कि एनुअल बजट। बेसिकली बच्चों आप लोगों को पता है, मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एनुअल बजट होता है वो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर या फाइनेंस मिनिस्टर क्या है कि वो पार्लियामेंट में पेश करते हैं। ठीक है, किसके बिहाफ पर? प्रेसिडेंट के बिहाफ पर। ठीक है, तो बजट का पहला पॉइंट क्या हो गया कि जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो कहाँ पर मतलब प्लेस करती हैं बजट को, यानी कहाँ पर पास कराएंगी, तो पार्लियामेंट में। ठीक है, तो कोई भी चेंजेस अगर करने होंगे बजट में तो वो कैबिनेट के विशेष के खिलाफ नहीं किए जा सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये पॉइंट क्लियर हो गया, कैबिनेट के विशेष के खिलाफ नहीं किया जाते। इसका मतलब क्या है कि जब तक कैबिनेट नहीं चाहेगी तब तक आप उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते। कैबिनेट के डिसीजन के खिलाफ जाकर आप बजट में कोई भी हेरफेर नहीं कर सकते, मतलब कहने का चेंज नहीं कर सकते, कोई भी पॉइंट हटा नहीं सकते, इंक्लूड नहीं कर सकते। ठीक, पॉइंट नंबर टू, बजट में कैबिनेट के विशेष के अगेंस्ट जाकर चेंजमेंट की जा सकती है, पार्लियामेंट चेंजमेंट कर सकता है। कौन सी कंडीशन में? जब मेजॉरिटी पार्टी जो होती है लोकसभा में उसके अगेंस्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन अगर पार्लियामेंट पास कर दे तो। ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, पूरी मिनिस्ट्री को रिजाइन करना होगा, तब जाके क्या होगा, वो बजट एज अ पास किया जाएगा कैबिनेट की विशेष के अगेंस्ट में जाकर। ठीक है बच्चों, ये चीज़ क्लियर हो गई। यानी कि आप लोग ऐसा समझ सकते हैं कि एक बड़ी सी पार्टी है, मेजॉरिटी में, ठीक है, फाइनेंस बजट आया, अब उसने कहा कि नहीं ये ये पॉइंट्स होने चाहिए, उन्होंने अपना प्रॉफिट देखा, पूरी जनता का प्रॉफिट नहीं, सिर्फ एलिट क्लास का प्रॉफिट देख रहे हैं। अब पार्लियामेंट अगेंस्ट हो जाइए कि नहीं भाई, आप ऐसे कैसे एलिट क्लास पर फोकस कर सकते हैं, जो हमारे यहाँ पुअर्स है उनका क्या होगा, उस, उसको तो कोई फायदा ही नहीं हो रहा है इस बजट से। तब फिर क्या करेगी parliament, no confidence motion pass कर देगी कैबिनेट के अगेंस्ट में। ठीक है बच्चों, यानी बेसिकली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अगेंस्ट में पास कर देगी। तब क्या होगा, पूरी मिनिस्ट्री को रिजाइन करना पड़ेगा, मिनिस्ट्री खत्म हो जाएगी, कुल मिलाकर cabinet council of minister dissolve हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। ठीक, तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। उस केस में क्या होगा कि बजट में चेंजमेंट कर कर उसको पास कर दिया जाएगा। ठीक, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ कि फाइनेंशियल पावर में हमारा अगला पॉइंट क्या है।
तो फाइनेंसेस ऑफ द गवर्नमेंट, यानी कि बच्चों इसका मतलब क्या है कि जो भी फाइनेंसेस से रिलेटेड होती हैं चीज़ें, ठीक है, यानी कि पहले बेसिकली आप लोग ऐसे समझ सकते गवर्नमेंट है कि कोई भी मतलब खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं और पैसा आ नहीं रहा है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, फाइनेंस मिनिस्टर से कंसल्ट करेगी। फाइनेंस मिनिस्टर कुछ ऐसे सारे पॉइंट्स बनाएंगे, एक्सपेंडिचर, कुछ एक्स्ट्रा टैक्सेशन लागू करेंगे, जीएसटी बढ़ाएंगे या इस सेक्टर में या इस मतलब जैसे पेट्रोलियम के चार्जेस बढ़ाएंगे, मतलब कुछ भी करेंगे कि जिससे कि क्या होगी, गवर्नमेंट का जो फाइनेंस है वो अच्छे से मैनेज हो सके। तो वो सारे के सारे कौन काम करेगा, हमारे क्या करेगी, कैबिनेट करेगी, डिसाइड करेगी पॉइंट्स में, ठीक है। Now next move on to the next point, क्या है, इंट्रोडक्शन ऑफ मनी बिल। बच्चों आप लोगों को पता है, मैंने बता रखा है कि जो मनी बिल होता है वो प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन पर इंट्रोड्यूस होता है, कब, जब फाइनेंशियल इमरजेंसी चल रही होती है। एज यूजुअली क्या होता है कि मनी बिल क्या होता है कि लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है। यहाँ पर बस एक ही फोकस वाला पॉइंट है कि बस इसमें और कोई पॉइंट है ही नहीं कि जो लोकसभा क्या होती है, बेसिकली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं, उसी में ही उसी में ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर क्या होते हैं, हमारी कैबिनेट होती है और कैटेगरी के मिनिस्टर्स होते हैं। तो बेसिकली क्या है कि इंट्रोड्यूस कहाँ किया जा रहा है, लोकसभा में। तो पावर किसके पास आ रही है भाई, कैबिनेट के पास। तो कैबिनेट ही तो देख कर देख रेख कर रही है कि भाई मनी बिल इंट्रोड्यूस हुआ है, उसी ने तो पॉइंट्स फॉर्मुलेट करें, ये सारी चीज़ें समझ में आ गई। अगर कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। अब मैं समझाने के लिए आपको कह सकती हूँ कि इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। सपोज बच्चों ये देखिए, ये क्या हो गई हमारी पूरी की पूरी लोकसभा हो गई। ये क्या हो गई हमारी लोकसभा हो गई, ठीक है। अब इसी में कुछ मेंबर्स क्या हो गए हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो गए, ठीक है बच्चों, ये समझ में आ गया। ये क्या हो गई हमारी लोकसभा हो गया पूरा, और ये वाला कॉलम क्या हो गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। अब इसी में ही क्या हो गई, ये हमारी हो गई कैबिनेट। क्या हो गई हमारी कैबिनेट हो गई। ये पॉइंट क्लियर हो गया आपको, इस तरीके से समझना है, ठीक। यानी कि ओवरऑल क्या है कि ये न्यूक्लियस पर न्यूक्लियस पे रहती है, ठीक है, कैबिनेट हमारी। ये पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। और कोई डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक। चलिए अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, इमरजेंसी पावर। जैसा कि बच्चों आप लोग जानते हैं, इमरजेंसी पावर मैं आपको बता चुकी हूँ प्रेसिडेंट के रिगार्डिंग कि तीन इमरजेंसीज होती हैं हमारी। जनरल इमरजेंसी जिसे कि हम लोग क्या बोलते हैं नेशनल इमरजेंसी होती है, फिर होता है हमारा प्रेसिडेंट रूल, फिर उसके बाद आती है हमारी फाइनेंशियल इमरजेंसी, ठीक। और फाइनेंशियल इमरजेंसी जो आज तक कभी लागू नहीं हुई है हमारे कंट्री में। प्रेसिडेंट रूल तो बहुत बार लग चुका है, नेशनल इमरजेंसी भी दो से तीन बार लग चुकी है, अप्रॉक्सीमेटली लग चुकी है, ठीक है बच्चों। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो इमरजेंसी प्रेसिडेंट ऐसे ही प्रोक्लेमेशन नहीं कर सकते, यानी कि प्रेसिडेंट क्या है कि प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से इमरजेंसी नहीं लगा सकते हैं इन तीनों टाइप में से कोई भी टाइप वाली इमरजेंसी, जब तक कि जो कैबिनेट है वो राइटिंग में उनको अप्रूवल नहीं दे देती कि हाँ जाइए प्रेसिडेंट जी आप जाके इमरजेंसी इस स्टेट में लगा दीजिए, पूरी कंट्री में लगा दीजिए, ठीक है। तो किसका अप्रूवल इंपॉर्टेंट है, कैबिनेट का अप्रूवल, यानी कि जब तक कैबिनेट राइटिंग में अप्रूवल नहीं देगी प्रेसिडेंट इमरजेंसी नहीं लगा सकते हैं। आई होप सो बच्चों ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। अगर कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए इसके बाद हम अपना नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे। तब तक आप लोग क्या करिए बच्चों कि नोट कर लीजिए आप, मैं इरेज कर देती हूँ, ठीक है बच्चों।
चलिए बच्चों, अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है the prime minister, ठीक है। तो अब हम क्या देखेंगे, prime minister के कुछ रिगार्डिंग पॉइंट्स देखेंगे कि मतलब क्या है कि उनकी पावर क्या है, उनकी हमारे कंट्री में पोजीशन क्या होती है और कौन-कौन सी पावर होती है, ये सारे पॉइंट्स को हम देखेंगे। ओके बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर क्या है, पोजीशन की बात की गई है। तो पोजीशन बेसिकली क्या, मतलब उनकी पोस्ट क्या होती है, कि हेड होते हैं, किस चीज़ के हेड होते हैं, ये सारे पॉइंट्स। तो पहला पॉइंट हमारा क्या है, रियल हेड ऑफ नेशन। जैसे कि बच्चों मैंने तुमको बताया था कि जो एग्जीक्यूटिव के हेड होते हैं या हेड ऑफ द स्टेट होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं। उसी तरीके से क्या है कि यहाँ पर जो हमारे पीएम होते हैं वो क्या होते हैं, real head of the nation होते हैं। कौन होते हैं, real head of the nation. Because क्या है कि पीएम क्या होते हैं, हमारे इलेक्टेड होते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट हमारे क्या होते थे, नॉमिनेटेड होते थे, क्योंकि जो भी एडवाइसेस वगैरह है वो पीएम क्या है कि प्रेसिडेंट को देते हैं, तभी प्रेसिडेंट अपने फंक्शंस को करते हैं, ठीक, मतलब अपने जो भी वर्क्स होते हैं उनको करते हैं। With, without advice council of minister और पीएम के वो कुछ भी नहीं करते हैं, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं क्या है, आंसरेबल टू द पीपल। यानी कि बच्चों तुम लोगों को पता है कि हमारे यहाँ क्या है कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, तो उसमें क्या होता है कि हमने वोट किया तो हमको अधिकार भी होता है, मतलब जनता को अधिकार होता है कि हम उनसे सवाल भी पूछ सकते हैं कि आपने इलेक्शन के टाइम पे तो ये चीज़ें कही थी, अब आप तो ये कर ही नहीं रहे हैं। तो इस तरीके से हम लोग उनसे पॉइंट भी पूछ सकते हैं। और जो हमारे पीएम होते हैं वो आंसरेबल होते हैं, उनको जवाब देना ही पड़ेगा, ठीक है, जनता को, क्योंकि जनता ने उन्हें चू-, मतलब चुना है या चूज करके उनको वहाँ पर उस जगह पर बैठाया है का पीएम की पोजीशन पर एक पर्सन को, ठीक है बच्चों। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक, इसी तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक। कोई भी डाउट हो तो पूछ लीजिए। फिर क्या है, his deeds are closely judged. Parliamentary democracy है तो उनकी डीड्स यानी उनके जो भी वर्क्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखे जाते हैं कि नहीं भाई ये काम सही नहीं कर रहे हैं, नहीं नहीं ये काम सही कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है कि वो मॉनिटरिंग की जाती है पीएम के वर्क को, ठीक है। तो पीएम से क्या है कि अपोजिशन, स्पेशली जो अपोजिशन पार्टी होती है जो हार जाती है, मतलब जो सेकंड हाईएस्ट मेजॉरिटी पार्टी होती है, ठीक है, जो फर्स्ट हाईएस्ट मेजॉरिटी होती है उसका जो लीडर होता है उसको पीएम बनाया जाता है। फिर उसके बाद जो सेकंड मेजॉरिटी पार्टीज वाले उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, अपोजिशन बोलते हैं, ठीक है। तो वो अपोजिशन क्या होता है कि पीएम के जो भी मतलब काम करते हैं उन पर क्या है कि बहुत ज़्यादा मॉनिटरिंग करता है वो, एकदम ऐसे से देखते हैं कि मतलब क्या काम कर रहे हैं भाई, ये सही काम नहीं कर रहे हैं, हम तो ये मुद्दा उठाएंगे, इनकी सरकार गिराएंगे, हम अपनी बनाएंगे। इस तरीके से ये लोग मतलब क्या है कि देखते हैं कि पीएम सही काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट क्या है कि बच्चों कि जो भी मतलब पीएम की जो खुद की पार्टी होती है, जिस पार्टी के वो लीडर होते हैं, बेसिकली वो पार्टी के मेंबर्स भी क्या है कि अब मतलब देखते हैं कि पीएम सही काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उन्होंने क्या-क्या काम किया, हमको किस तरीके से अपना काम करना है, ठीक है, इसके रिगार्डिंग वो सारी चीज़ें देखी जाती हैं। यानी कि इनके काम को बहुत ज़्यादा देखा जाता है, मतलब देखा क्या जाता है कि मॉनिटर किया जाता है कि हाँ सही कर रहे हैं, कि हाँ ये ये काम कर रहे हैं इन्होंने, ये सारी चीज़ें मॉनिटरिंग की होती हैं, ठीक है बच्चों। तो क्या है कि आपको ये पोजीशन तो क्लियर हो गई ना कि क्या होती है position. Basically real head of the nation होते हैं और हम कह सकते हैं कि real head of the government भी होते हैं हमारे पीएम, ठीक है। फिर उसके रिगार्डिंग क्या है कि कुछ पॉइंट्स को हम और देख लेते हैं बेसिकली कि अब क्या देखने हमें पावर देखने की, पावर में कौन कौन से पॉइंट्स हमारे आएंगे। तो पावर आ गई, फिर क्या है, पीएम एंड प्रेसिडेंट, यानी कि हमारे जो पीएम है उनके और प्रेसिडेंट के बीच की कुछ पावर्स होती हैं, यानी रिलेशन में कुछ पावर्स होती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो भी काम होगा पीएम क्या करेंगे, एडवाइस करेंगे, बताएंगे किसको, प्रेसिडेंट को कि हाँ हम ये ये चीज़ें कर रहे हैं, आपको ये ये काम करने हैं, ठीक है, आप इस पर अप्रूवल दे दीजिए, इस तरीके से कि ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का डिसीजन है कि आप ये इमरजेंसी लगा दीजिए, वट एवर द पॉइंट्स, वो सारे के सारे क्या है कि रिलेशंस होते हैं कौन कौन सी पावर के रिगार्डिंग। तो वो सारी चीज़ें हम लोग वन बाय वन करके देखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट क्या है, पीएम प्रिंसिपल एडवाइजर, यानी कि जो हमारे prime minister होते हैं वो क्या होते हैं, प्रिंसिपल एडवाइजर होते हैं किसके, हमारे प्रेसिडेंट के। जो भी वर्क होगा वो सब क्या करेंगे, पीएम हमारे जाकर एडवाइस करेंगे किसको, प्रेसिडेंट को, ठीक है। कौन, यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी बच्चों मेंशन है कि एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फॉर्म्ड होनी चाहिए, ठीक है, और prime minister वो दोनों मिलके क्या करेंगे कि प्रेसिडेंट को एडवाइस करेंगे उनके काम को करने में, ठीक है, मतलब उनको अपने काम सही से कर पाए। जैसे प्रेसिडेंट को हेल्प चाहिए कि इस मैटर में, तो क्या करेंगे, पीएम को बुला लेंगे, पूछेंगे, तो इस तरीके से समझ सकते हो। तो एडवाइजर आपको समझ में आ गया कि प्रिंसिपल एडवाइजर होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, क्या लिखा है, फिर क्या लिखा है यहाँ पर बच्चों, सम्मन लिखा है, ठीक है। अब ठीक, सम्मन्स एंड डिसॉल्व, यानी कि इसका मतलब क्या है बच्चों कि आप लोगों को पता है प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, सम्मन कर सकते हैं, किसको कर सकते हैं बच्चों, पार्लियामेंट को कर सकते हैं। किसको कर सकते हैं, पार्लियामेंट को। मतलब वो क्या होता है सम्मन का बेसिकली कि जितने भी मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट को उनको एक साथ बुला सकते हैं किसी भी मीटिंग में, मतलब ठीक है। पार्लियामेंट का हाउस चल रहा है, लोअर हाउस में नहीं, उनको लगा कि नहीं अपर हाउस की भी ज़रूरत है, उनके सारे मेंबर्स की ज़रूरत है हमें, तो क्या करेंगे किसी डिसीजन को लेने के लिए, तो प्रेसिडेंट क्या करते हैं, सबको बुला सकते हैं। लेकिन इसमें एक पॉइंट आ जाएगा यहीं पर कि पीएम की एडवाइस पर प्राइम, कहते हैं पीएम यानी prime minister की एडवाइस पर प्रेसिडेंट ये काम करेंगे, प्रेसिडेंट समन कर सकते हैं, ठीक है, और लोकसभा को डिसॉल्व भी कर सकते हैं, यानी कि लोकसभा को क्या कर सकते हैं, डिसॉल्व कर सकते हैं, मतलब खत्म कर सकते हैं, ठीक, किसकी एडवाइस पर, पीएम की एडवाइस पर। कौन कर सकता है, प्रेसिडेंट कर सकते हैं, यानी कि प्रेसिडेंट जो भी काम करते हैं सब कौन एडवाइस करता है, बेसिकली हमारे prime minister एडवाइस करते हैं। तो कायदे से बच्चों क्या करना, तुम लोग अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही हो पढ़ने में समझने में, तो बेसिकली जब पढ़ना तो प्रेसिडेंट वाला चैप्टर भी सामने रख लेना, पलट पलट के देखते जाना और पीएम की भी पावर को देखते जाना, तो उसमें क्या होगा, सारे के सारे पॉइंट कॉमन निकलेंगे। बस क्या हो जाएगा, जो भी काम होगा उसमें क्या होगा, on advice of PM president can do this, बस इतना ही हो जाता है। जो भी काम होंगे सब पीएम की एडवाइस पर ही होंगे, ठीक। फिर इसके रिगार्डिंग चलो नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग देखते हैं, क्या अपॉइंटमेंट एंड डिसमिसेस, यानी कि जो भी अपॉइंटमेंट्स होती है, जैसे सुप्रीम कोर्ट का जज हो गया, हाई कोर्ट का जजेस हो गए, ठीक, एम्बेसडर्स हो गए, वट एवर जो भी अपॉइंटमेंट्स होती है हमारी नेशनल लेवल की, वो सब की सब अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, हमारे प्रेसिडेंट करते हैं। लेकिन उसमें अपॉइंटमेंट कौन कौन करेगा, ठीक है, ये पर्सन इंक्लूड होना चाहिए, ये इंक्लूड होना चाहिए, कौन बताएगा, पीएम बताएंगे हमारे। कौन बताएंगे, हमारे prime minister. किसको बताएंगे, हमारे प्रेसिडेंट को, ठीक है। इसी तरीके से आप समझ सकते हैं कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होती है बनती है, तो क्या है कि पीएम बताते हैं कि प्रेसिडेंट को कि आप ये ये मेंबर्स को हमारी मतलब काउंसिल में इंक्लूड कर दीजिए, या कैबिनेट में इतने मेंबर्स हमको चाहिए, ये ये वाले मेंबर्स होने चाहिए, ठीक है। तो ये सारे काम कौन करता है, हमारे प्रेसिडेंट करते हैं, लेकिन किसकी एडवाइस पर, पीएम की एडवाइस। अगर पीएम कह देंगे इस मेंबर को इंक्लूड नहीं करना है तो क्या करेंगे, फिर प्रेसिडेंट उस मेंबर को इंक्लूड नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यानी उस मेंबर को अपॉइंटमेंट नहीं कर सकते हैं किसी भी पोस्ट के लिए। ये समझ में आ गया। फिर उसके बाद आता है डिसमिसेस, यानी कि अब prime minister को लगा नहीं यार ये मिनिस्टर ठीक नहीं काम कर रहे हैं, हमने सोचा था अच्छा काम करेंगे लेकिन ये अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, उनको डिसमिस कर देंगे, ठीक है। कहेंगे कि आप रिज़ाइन करिए, मिनिस्टर से कह देंगे आप रिज़ाइन करिए, तो prime minister क्या है कि फिर अब रेजिग्नेशन पे अप्रूवल कौन देगा, तो कौन देता है, हमारे प्रेसिडेंट देते हैं, ठीक। यानी कि prime minister एडवाइस करेंगे कि इसको, इस पर्सन को इस पोस्ट से हटाना है, इसकी अपॉइंटमेंट वहाँ करनी है, जो भी चीज़ें होंगी वो सब का सब कौन करेगा, हमारे प्रेसिडेंट करेंगे, लेकिन किसकी एडवाइस पर, prime minister की एडवाइस पर। विदाउट prime minister की एडवाइस के प्रेसिडेंट हमारे कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अगर कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग हमारा नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। PM work as a link between council of minister and president. यानी कि बच्चों आप लोगों को पता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या करती है, सारी पॉलिसीज जो नेशनल लेवल की होती है वो सारी की सारी पॉलिसीज को बनाती है, ठीक है। फिर वो पॉलिसीज को क्या है कि पीएम मतलब पीएम को बता देते हैं पॉलिसी बनाकर कि हाँ ये वाली पॉलिसी हमने सब बनाई है। फिर हमारे पीएम क्या करते हैं उन पॉलिसीज को, यानी वो भी जो भी एक्ट हो तो उनको क्या करते हैं प्रेसिडेंट को कम्युनिकेट करते हैं कि हाँ ये चीज़ें करी गई हैं, आपका एसेंट चाहिए इसमें या वॉट एवर द थिंग्स, ठीक है, कि आपका अप्रूवल चाहिए इस चीज़ के लिए। तो क्या है कि एक एज आ मीडिएटर वर्क करते हैं, एक लिंक दोनों के बीच में, प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बीच में जो वो करते हैं वो कौन होते हैं, हमारे पीएम होते हैं। तो एज अ लिंक। और आप लोगों को बच्चे एक चीज़ और इसी में एक पॉइंट और है कि जो भी मतलब नेशनल लेवल के जो भी मैटर्स होते हैं वो कोई भी जो मिनिस्टर है पर्टिकुलर, मतलब कोई भी पर्टिकुलर मिनिस्टर है वो डायरेक्टली जाके प्रेसिडेंट से बात नहीं कर सकता है किसी भी नेशनल पॉलिसी रिलेटेड मैटर्स पे, ठीक है। वो क्या करेगा, पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को कम्युनिकेट करेगा या पीएम को बताएगा, फिर जो पीएम है वो हमारे प्रेसिडेंट के पास जाकर बताएंगे उस मैटर को, ठीक है। कोई भी मिनिस्टर अलोन नहीं जाएगा प्रेसिडेंट के पास बात करने किसी भी नेशनल मैटर को लेकर। नेशनल मैटर कोई भी नेशनल पॉलिसीज, डिफेंस हो गई, कुछ भी हो गया, कोई भी पॉलिसी से रिलेटेड इमरजेंसी हुई, कुछ भी हो गया, ठीक है। तो कौन बताएगा, पीएम बताएंगे हमारे, ठीक है, किसको, प्रेसिडेंट को। ये पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। आई होप सो सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं आप लोग। फिर चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट के देखते हैं क्या है।
प्रेसिडेंट वाले ये जो पॉइंट्स हो गए, फिर ये हो गए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वाले, ठीक है बच्चों। तो ये चीज़ें तो क्लियर हो गई हैं। इसके रिगार्डिंग भी क्या है कि बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं कि जो भी लेजिस्लेचर फंक्शन होता है, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन फंक्शन होता है, उसके रिगार्डिंग कुछ भी डिसीजंस वगैरह होती है सब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर लेती है। और उसके हेड कौन होते हैं, पीएम होते हैं, तो पीएम ही एट द लास्ट उनका डिसीजन फाइनल माना जाता है। फिर वो क्या करते हैं, प्रेसिडेंट को कम्युनिकेट करते हैं, फिर प्रेसिडेंट बताते हैं कि हाँ ये ठीक है, हम इसको अप्रूवल दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है बच्चों। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई, ठीक। फिर एक पॉइंट और आता है कि प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, किसी भी मैटर को भेज सकते हैं कि आप रिकंसीडर करो, यानी कि भेज दिया किसी मैटर को पीएम के पास, सपोज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने कोई डिसीजन लिया और उसको पीएम को बताया, पीएम ने क्या किया कि वो डिसीजन बता दिया हमारे प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट को लगा नहीं ये मैटर ठीक नहीं है, इसमें एक पॉइंट हटा देने चाहिए या एक दो और इंक्लूड करने चाहिए। उन्होंने क्या किया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से कहा कि आप इस मैटर को रिकंसीडर करिए, मतलब फिर से देखिए, फिर से हमारे पास भेजिएगा कुछ सुधार वगैरह करके, या इनको पॉइंट्स को हटा के या कुछ और एड ऑन करके, जो भी प्रेसिडेंट को लगा कि हाँ ये पॉइंट्स होने चाहिए। तब उस केस में क्या होगा कि प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, पीएम को बुला सकते हैं कि नहीं आप बताइए क्या चीज़ें हैं, तो पीएम को क्या है कि वो इन्फॉर्मेशन देनी ही पड़ेगी, पीएम के ऊपर बाइंडिंग होगी, वो इन्फॉर्मेशन फर्निश करें जाके किसको, प्रेसिडेंट को, ठीक है। ये पॉइंट्स हमारा लास्ट पॉइंट था, ठीक है बच्चों। इसके रिगार्डिंग और भी बहुत सारी पावर्स है, वो हम लोग क्या करेंगे बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। आई होप सो आज की जो टॉपिक्स हमने आपको बताए हैं वो आपको समझ में आएंगे, ठीक है। कोई भी डाउट्स हो इसके रिगार्डिंग तो आप लोग comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लीज़ बच्चों हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम फेसबुक चैनल पेजेस को ज्वाइन करें, ठीक है बच्चों। Thank you.